तो जी सबको मेरा राम राम। और कल मैंने एक वीडियो डाली थी, आप सबने देखी होगी, तो बहुत सारी लड़कियों के कमेंट आ रहे हैं कि दीदी वो वीडियो मैंने डाली थी वो वेट लॉस को लेके थी कि आप बताओ किस तरह हम वेट लॉस कर सके हैं। तो उसमें कई बातें हैं, कई होते हैं जो जिम वगैरह जाते हैं, रनिंग वगैरह करते हैं, योगा करते हैं, लेकिन कुछ वर्किंग वुमेन है जो भी जिम वगैरह नहीं जा सकती, जिनको ऑफिस वगैरह का भी काम है, जो जॉब करते हैं और फिर घर का भी काम है, तो उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि वो अपना वेट कम किस तरह करें। तो उसमें आप ये मत सोचो कि भाई इतना मुश्किल है वेट कम करना। वेट कम करना इतना भी मुश्किल नहीं है। मैं आपको अपनी एक पिक दिखाती हूँ।
तो आप देख रहे हो मैंने दो फोटो अपलोड करी हैं, जिसमें एक में मेरा वजन हो गया था पैंसठ किलो और दूसरी में मेरा वजन जब मैंने कम करा था वो हो गया था चौवन किलो।
तो इसलिए मैं आपको बताना चाह रही थी। बाकी मैं तो उस टाइम पे मैंने जिम वगैरह भी ज्वाइन किया था, ऐसा नहीं है। बाकी सबसे बड़ी बात जो है, जिम अगर आप करते हो तो आपको जिम के साथ 80% डाइट का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। डाइट सबसे ज़रूरी है। अब कई औरतें आपने सुनी होंगी, बहुत सारी औरतें ऐसे बोलती कि मैं तो पूरे दिन में दो रोटी खाऊं फिर भी मेरा वजन बढ़ रहा है। तो आप दो रोटी क्यों खा रहे हो? कभी भी कोई भी एक्सरसाइज या पतला होने के लिए आपको भूखे मरने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आपको हेल्दी फूड खाना है, टाइम पे खाना, भरपेट खाना है। तो भूखे मर के अगर आप अपना वेट कम कर रहे हो तो उसमें फ़ायदा क्या है आपका? आपकी बॉडी में, आपकी बोन्स में इंजरी हो सकती है। और तीस के बाद तो वैसे भी औरतों को बहुत कैल्शियम की, हर एक चीज़ की, आयरन की कमी हो जाए। और फिर आप भूखे मर के वेट कम करोगे तो उससे क्या होगा, आपकी स्किन एकदम फेस का ग्लो चला जाएगा और जो स्टेमिना है बॉडी का वो ख़त्म हो जाएगा। तो उसके लिए अगर आप वेट कम कर रहे हो तो आपको हेल्दी फूड भी खाना है और भरपेट खाना है। अब कई हैं, मैं मेरे से कई पूछते हैं कि भाई सबसे पहले एक जवाब आता है कि चाय छोड़नी पड़ेगी। सबने मेरे तो सबसे पहले एक बात पूछी है कि हमने चाय छोड़नी पड़ेगी। अब जो चाय के आदी हैं, ठीक है, मैं ऐसे बोलती हूँ कि तीन चीज़ें हैं, पहले मैं बता देती हूँ। अगर आपको अपना वेट कम करना है तो तीन चीज़ें आप भूल जाओ। उसमें क्या है, नमक, मैदा और तीसरी है मीठा, चीनी। तो नमक आप कहोगे कि नमक, हाँ नमक के बगैर क्यों कर काम चलेगा, तो नमक है सफ़ेद नमक, सफ़ेद नमक की जब आप काला नमक या फिर सेंधा नमक यो यूज करो। दूसरा आ गया मैदा। तो कई कहते हैं कि हम तो मैदे की कोई चीज़ें नहीं खाते, लेकिन कई बार क्या होता है, हम थोड़ी थोड़ी चीज़ें, जैसे कहीं जा रहे हैं, किसी ने चाय बना दी उसके साथ मट्ठी खा ली, या घर पे हमने मट्ठी खा ली, या वो आते हैं फैन वगैरह रस वगैरह बोलते हैं, वो सब मैदे के बने होते हैं, वो चीज़ें खा ली। आप ये चीज़ें देखो, आप किस किस चीज़ में कितने टाइम तक मैदा खा रहे हो। फिर आती है, हम बोलेंगे तो बोल औरतें बोलते भाई अब हम फीकी चाय पीवें, बिना चीनी के तो चाय नहीं पी सकते। तो चीनी की जगह आप ये नहीं है कि मीठा बंद करो, लेकिन एक नेचुरल शुगर होती है। जैसे आप कई बार ओट्स बनाते हो तो ओट्स में आप चीनी की जगह शहद डाल लो, वो बहुत बढ़िया है, मीठा तो आपका उससे भी हो जाएगा। अगर आप चाय के आदी हो, आप चाय नहीं छोड़ पा रहे, तो उसके लिए आप खांड का यूज करो, चीनी को छोड़ दो। आप मिठाई खाते हो तो उसको आप कम करो। मैं ये नहीं कह रही कि आप एक बार बैन लगा दो, उसको आप कम करो, नेचुरल शुगर का ज़्यादा इस्तेमाल करो। अब कई हैं जैसे ग्रीन टी, मैं बोलती हूँ ग्रीन टी पियो दिन में कम से कम चार बार। अब एक ने ग्रीन टी पी, उसने क्या किया, उसमें चीनी मिला ली। तो आपने जब ग्रीन टी में चीनी मिला ली, कहते इसका कड़ुआपन है, तो फायदा क्या हुआ? आप ग्रीन टी में वही बात होगी ना, अगर आपको ग्रीन टी कड़वी लग रही है, आप पी नहीं पा रहे हो, तो उसमें आप चीनी क्यों डाल रहे हो, उसमें आप शहद डालो जो एक नेचुरल शुगर है। तो सिर्फ आपने छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना। बात आती है सुबह से लेकर रात तक की। अब कई क्या करते हैं, सुबह सुबह उठते हैं, उनको खाली पेट की आदत होती है कि चाय पीने की, कि आंखें नहीं खुलती। अगर आप चाय के आदी हो, आप चाय नहीं छोड़ पा रहे, तो सुबह सबसे पहले आपने उठते क्या करना है, सुबह पीना है गर्म पानी। गर्म पानी इतना जितना पी सको, ये नहीं बिल्कुल गर्म कर लिया, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं, तो दो गिलास गर्म पानी। तो उसमें आप नींबू भी डाल सकते हो। कई लोग हैं जिनको नींबू से प्रॉब्लम है, अगर आपको नींबू से प्रॉब्लम है तो उस पानी में आप एलोवेरा और आंवला का दो दो चम्मच रस भी डाल कर पी सकते हो। एप्पल साइड विनेगर भी आप ले सकते हो सुबह, उसके भी बहुत सारे फायदे हैं। ठीक है, पहले आप ये ले लो, अगर चाय के आदी हो तो उसके एक डेढ़ घंटे के बाद आप चाय पी लो, थोड़े टहल लो, थोड़ा बहुत अगर आप घूम सकते हो घूम लो, नहीं आप उठते मत पियो, क्योंकि वो पता क्या है, अगर आप उठते चाय पीते हो तो वो आपको गैस बनाएगी, उसका और कोई फ़ायदा नहीं है। चाय का वैसे तो कोई भी फ़ायदा नहीं है पीने का, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो आदी हैं, छोड़ नहीं पाते।
अगर आप इतने आदी हो तो बस सुबह दो गिलास पानी कंटिन्यू ये आपने रखना है। उसके बाद जब आप ब्रेकफास्ट करते हो तो ये भी आप याद रखो, अब ये नहीं आप ब्रेकफास्ट आप बारह बजे कर रहे हो, लंच चार बजे कर रहे हो, तो आपने सात से आठ बजे के बीच में अपना ब्रेकफास्ट कंप्लीट कर लेना है। ब्रेकफास्ट में आपने हेल्दी चीज़ें लेनी है, उसमें आप स्प्राउट खा सकते हो, ओट्स खा सकते हो, और या फिर वेजिटेबल का साथ में आप जूस पी सकते हो। अलग अलग चीज़ें खा लो। अब रोज़ मैं आप तो बोलूँगी आपने स्प्राउट खाने हैं, उसमें भी आप बोर हो जाओगे। अगर मैं आप तो रोज़ बोलूँगी कि आपने ओट्स खाने हैं, उसमें भी आप बोर हो जाओगे। तो आप अलग अलग चीज़ें कर लो। एक दिन आपने स्प्राउट खा लिया, एक दिन आपने ओट्स खा लिए, एक दिन आपने पोहा ले लिया, एक दिन वेजिटेबल का जूस पी लिया, जिसमें वेजिटेबल में आपने लौकी डाल ली, करेला डाल लिया, पालक डाल लिया, ये सारी चीज़ों का रस आप पियो। उसके बाद अगर आप फिर लंच कर रहे हो, लंच में आप मल्टीग्रेन की रोटी जिसमें गेहूं ना हो, उसमें बाजरा, चने का आटा, मक्की का आटा, ज्वार का आटा, ये सब सारी रागी का आटा, ये सारी चीज़ें मिक्स करके आप एक रोटी, brown rice, boiled vegetable, दाल और जिसमें ज़्यादा घी ना हो, दही साथ में, दही लस्सी जो आप लेना पसंद करते हो, साथ में सैलेड ढेर सारा, जैसे खीरे आए हुए अब आगे गाजर भी आ गई हैं, उसमें गाजर मूली जो भी सैलेड जितना भी आप खा सकते हो। तो कितना सारा खाना हो गया जो आप पेट भर कर खा सकते हो। भूखा तो मरने की इसमें बातें नहीं है। देखो बॉइल्ड सब्जी नहीं लेते हो तो उसमें हल्का वो डालो, ज़्यादा मसाले की सब्जी मत लो, नॉर्मल लो, उसमें हल्का ऑयल डालो, हल्के मसाले डालो, तो अपना प्रोटीन आयरन सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो उसके बाद खाने के बाद फिर कईयों की आदत होती है लेटने की। बहुत से लोग मैंने देखे हैं वो खाना खाते ही सो जाएंगे, ये गलत बात है। थोड़ी देर के लिए आप टहल लो खाने के बाद, ताकि अच्छे से डाइजेस्ट हो सके। अगर हम खाना खाते हैं, आप सोच रहे हो मैंने तो हेल्दी फूड खाया था, लेकिन नहीं, उसके लिए आपको थोड़ा सा इधर उधर घूमना जरूरी है। और खाना खाते कई लोगों की आदत होती है कि ऊपर से पीते हैं पानी, वो भी चीज़ें गलत है। खाना खाने के कम से कम एक घंटे तक आपने कोई पानी नहीं पीना है, और एक घंटे के बाद आप एक कप ग्रीन टी पी लो, वो भी बहुत हेल्दी है आपके लिए। अब शाम को फिर कईयों की आदत होती है कि चलो भाई हम चाय पी रहे हैं, मैंने देखा वो रूखी चाय नहीं पी सकते। अब चाय में चलो आपने फिर, चलो मैंने आपको बोला कि आपने चीनी नहीं डालनी, आपने खांड की चाय बनानी है, आप गुड़ डाल लो या शक्कर डाल लो, इन चीज़ा की आपने चाय बना ली, ठीक है। उसके बाद आप सोचोगे भाई मैंने तो चाय के साथ खाने की कुछ ना कुछ आदत है, तो उसके साथ आप ड्राई फ्रूट खा लो। मखाने होते हैं जो हम गूंद वगैरह में डाल लिया करें, ताल मखाना जिसे हम बोल रहे हैं अपने हरियाणा में, वो ले लो। और वाटरमेलन के सीड्स आ रहे हैं वो ले लो। जैसे हम पता क्या हम पहले सोचते थे खरबूजा है, तरबूज है, जो इनके बीज होते थे, हम इन्हें ऐसे डाल देते थे कि ये वेस्ट है, लेकिन वो चीज़ें अगर आप देखोगे वो वेस्ट नहीं है। अब सारे इनको इकट्ठे कर लो, मार्केट तक ले आओ, जब भी, भी आप चाय पी रहे हो थोड़े से सारे ड्राई फ्रूट इकट्ठे करके उसने चाय के साथ खा लो। अगर आप रूखी चाय नहीं पी सकते हो, जो आप मट्ठी खा रहे हो चाय के साथ या और कुछ ले रहे हो, ब्रेड खा रहे हो, उनने अलग करो। पहले वो चीज़ें ख़त्म करने की सोचो और साथ में जो हेल्दी चीज़ें हैं आपके लिए वो खाओ। फिर बारी आती है आपके डिनर की। अब कई लोग ये बोलेंगे भाई हम तो जब तक खा पेट भर कर नहीं खा लिया हमने नींद नहीं आती। आप एक टाइम रखो, आप ये नहीं है कि आप रात के 11 बजे खा रहे हो, 12 बजे खा रहे हो। अगर आप रात के 11 बजे खाओगे और खाते सो जाओगे तो मोटापा तो बढ़ेगा। खाने का एक टाइम रखो कि मैंने तो 7 बजे खाना है खाना। आप जैसे आज अभी तो ब्रोकली इतनी अच्छी आई हुई है, वो आप ब्रोकली इतनी अच्छी है आपके लिए, आप ब्रोकली ले लो। मशरूम आई हुई है, बॉइल्ड मशरूम ले लो, सूप ले लो। तो ये चीज़ें सारी आपका पेट भी भरेंगी और हेल्दी भी रहेंगी। रहते हो आप जिम वगैरह नहीं जा सकते हो तो अपना टाइम रखो 7 बजे, ये सारी चीज़ें होगी। उसके बाद क्या है, जब हम सोने जाते हैं, सोने के लिए भी ये है, सोने से पहले आपने ये चीज़ें बहुत हेल्दी है, आपने हर रोज़ पीना है जीरा वाटर। अगर आप जीरा वाटर नहीं पी सकते हो तो आपको लेनी है ग्रीन टी, और हफ्ते में 1 या 2 बार आप दूध भी पियो हल्दी डाल के, और जिसमें चीनी नहीं खांड डालनी है। मैंने पहले भी कही आप नेचुरल शुगर का यूज करो। और अब तो गुड़ आया हुआ है, आपको जरूरत नहीं है खांड की भी। दूध लिया, हल्दी डाली, उसमें अच्छे तक पकाया, लेकिन आप रोज भी दूध मत लो, आप ग्रीन टी, जीरे का पानी और हफ्ते में 2 या 3 बार आप दूध पी लो। बाकी आप जीरे का पानी, ग्रीन टी सोने तक पहले ये चीज़ें जरूर लो, जिससे आपका वेट भी कम होगा और स्टेमिना भी बढ़ेगा और फैट भी कम होगा। और फिर कई लोग बोलते हैं कि हमारे फेस पे ग्लो नहीं है, तो ग्लो की बात ये है, जब आप अच्छा खाओगे, हेल्दी खाओगे, तो वो आपके फेस पे अपने आप दिखाई देगी। अब आप एक चीज़ बताओ, अगर हम कोई पेड़ लगाते हैं, देखो हमने एक पेड़ लगा लिया, चाहे आपने गमले में लगाया, कहीं भी लगाया, तो उस पेड़ में आप क्या कर रहे हो, उसके पत्ते साफ कर रहे हो, पत्ते पे पानी डाल रहे हो या उनको साफ कर रहे हो, लेकिन जो पेड़ की जड़ है उसमें आप ना पानी डाल रहे हो ना खाद डाल रहे हो, तो आप बताओ क्या वो पेड़ हरा रहेगा? नहीं, वो सूख जाएगा। तो यही बात है हमारे शरीर की। अब हम अपने फेस पे महंगी महंगी क्रीम लगा रहे हैं, पता नहीं क्या क्या मेकअप कर रहे हैं, लेकिन हम अच्छा खा नहीं रहे।
तो उसमें वही होगा, वो मेकअप और वो क्रीम कब तक चलेंगी। लेकिन जब हम हेल्दी फूड खावेंगे, अच्छी चीज़ें खावेंगे, वेजिटेबल जूस या जो भी हम फूड खा रहे हैं, हेल्थी खा रहे हैं, तो आपने ना तो किसी महंगी क्रीम की ज़रूरत है, ना डेली जागा हर मतलब डेली तो नहीं, हफ्ते में या पंद्रह दिन जो भी जाते हैं फेशियल करवा के आते हैं उस चीज़ की ज़रूरत है। तो आप अच्छा खाओगे वो हमेशा दिखाई देगा। तो ये छोटी छोटी टिप्स हैं, अगर हम इन्हें फॉलो करेंगे तो बॉडी पर असर भी दिखाई देगा, एक हेल्दी लाइफ भी जीवेंगे। अब कई औरतों का क्या होता है, अगर बोलेंगे कि आपका वेट बढ़ा हुआ है, आप इसको कम करो, ऐसे हम नॉर्मल जैसे कई बार हम बातें कर रहे हैं, कह देंगे तू बहुत मोटी हो रही, थोड़ी पतली हो जा, तो जवाब क्या होता है, मने कौन सा ब्याह करवाना है। तो मैं एक बात उन तक कहूँगी, क्या सिर्फ हम शादी करवाने के लिए ही पैदा हुए हैं? अपनी हेल्दी लाइफ कुछ नहीं है। अब औरतों के कितनी तरह की बीमारी हो आप खुद देख लो। अब वीडियो है मेरी, बहुत से लड़के भी देखा है तो आप समझ जाओगे, मैं बोलना नहीं चाहूँगी। तो बहुत सी बीमारी होती है औरतों के, आज ये दिक्कत हो रही है, आज वो हो रही है, गायनाकोलॉजिस्ट के पास जा रहे हैं। मेरे को ध्यान भी नहीं है, लास्ट मतलब जब मेरी बेटी हुई थी तब मैं हॉस्पिटल गई थी गायनाकोलॉजिस्ट के पास, उसके बाद मैं कभी भी गायनाकोलॉजिस्ट के पास नहीं गई हूँ। मेरे को कोई भी भगवान की दया से या हेल्दी फूड जो मैं खाती हूँ उसका असर है, मेरे को कभी भी गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और आपके साथ भी ऐसा ही होगा, आप अगर थोड़ा सा अपना ध्यान रखोगे ना, थोड़ा सा एक हेल्दी लाइफ अपनी लेकर चलोगे, तो आपको ना कभी गायनाकोलॉजिस्ट के पास जाने की ज़रूरत होगी, ना आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत होगी। जो अपना ध्यान नहीं रखते तो शरीर में पता नहीं, वो कहते हैं ना यूट्रस में रिसोली, आजकल ये आम चीज़ें, आप कहीं भी जाओगे, आप किसी गायनाकोलॉजिस्ट के पास जा रहे हो, आपको दिक्कत है तो आपको रिसोली की दिक्कत, पता नहीं क्या क्या दिक्कत मिलती है, जिससे सारी औरतें आजकल के, आज के टाइम में परेशान है। उनका वेट बढ़ जाता है, वो अपने ऊपर ध्यान नहीं देती, वो कुछ हेल्दी नहीं खाएंगी, दिन में ये है कोई खाने का टाइम नहीं है, कुछ नहीं है, मतलब वो पूरी फैमिली का तो ध्यान रखती हैं, अपने बच्चों का रखती हैं, हस्बैंड का रखती हैं, सास ससुर का, लेकिन कोई ज़्यादातर औरतें अपने ऊपर ध्यान नहीं देती। और इसी की लापरवाही करते हुए उनका एज से पहले यूट्रस निकाल दिया जाता है, क्योंकि उनको दिक्कत इतनी सारी होती है। अब वो पेन होता वो अलग, आपको पैसे लगते हैं वो अलग, बहुत सी परेशानी होती है। तो सिर्फ एक अपने लिए टाइम निकाल लो, मैं सबको यही बोलूँगी, अपने लिए प्लीज़ आप टाइम निकाल लो। अगर आप ठीक हो, तंदुरुस्त हो, तो सब आपके साथ हैं। आप वो कहते हैं ना कि यो जन्म एक बार मिला, बार बार नहीं मिलता।
मैं ये नहीं कह रही कि आप हर चीज़ पर रोक लगा दो कि आप कहीं बाहर जा रहे हो, मैं ये भी नहीं खा रही, वो भी नहीं खा रही, मैं मना नहीं कर रही। आप एक दिन रख लो कि भाई चलो हम संडे को कहीं बाहर जा रहे हैं फैमिली के साथ, मैंने कुछ खा लिया, उसमें कुछ नहीं है। लेकिन अगर डेली आप उल्टा सीधा खा रहे हो, बाहर का खा रहे हो, समोसे, बर्गर, पिज्जा हर रोज खा रहे हो, ये चीज़ें इतनी अनहेल्दी है ना, इतनी अनहेल्दी है। इसमें क्या होगा, आप वर्कआउट फिर कर नहीं पा रहे हो, आप ये चीज़ें खा रहे हो, टाइम से खाना नहीं खा रहे अच्छी, फिर वही होता है ना, औरतों को डार्क सर्कल की प्रॉब्लम, टाइम से पहले रिंकल, पिंपल की प्रॉब्लम, बाल झड़ना, डैंड्रफ, पता नहीं क्या क्या बीमारी होती हैं। तो इसलिए मैं आज वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई है और बाकी मैं सोच रही हूँ नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, बहुत सारी होगी, पता नहीं ये वीडियो किसी को अच्छी लगेगी नहीं लगेगी, लेकिन मैं मैं आपसे हाथ जोड़ के यही बोलती हूँ कि ये जो आपकी लाइफ है ये एक बार मिली, आपको बार बार मिलने वाली नहीं है। और अगर बार बार मिली तो किसने देखी पहले। और आप एक बात बताओ, इस लाइफ में आप अच्छा नहीं कर रहे हो अपने लिए तो अगली लाइफ में क्या करोगे? तो मेरी आपसे हाथ जोड़कर ये विनती है, जितनी भी मेरी सारी बहन है, हेल्दी फूड खाओ, मैदा चीनी इन चीज़ों ने छोड़ दो, इनको साइड में रखो। अगर एक हेल्दी लाइफ जीनी है तो ना तो आपको कोई महंगे प्रोडक्ट फेस पर लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, ना आपने कोई फेशियल या कुछ आज ये करवा रहे हो वो करवा रहे हो, उन पर भी तो आप कितने पैसे खो रहे हो। लेकिन आप अपने लिए एक अच्छा खा रहे हो, अच्छी एक लाइफ जी रहे हो, तो उसमें आपका ही फ़ायदा है ना। तो भैया आज के लिए बस इतना ही। और अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, और बुरी लगी है तो वो भी कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताना। और अगर और कुछ मेरे से पूछना है डाइट के बारे में तो मैं एक और वीडियो बनाऊंगी, उसमें आपके साथ कुछ और बातें शेयर करूंगी। जो मेरा एक्सपीरियंस था वो मैंने आप तक बता दिया। हेल्दी लाइफ जियो और खुश रहो। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, और मेरी राम राम। सबने वीडियो पसंद आवे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करना।